कभी भी हम कांग्रेस पार्टी नेताओं को हमारा पॉलिटिकल bjp event को हम बुलाएँगे नहीं, वो आना चाहते भी आने नहीं देंगे हम। मगर जो अयोध्या में हो रहे वो भारतीय जनता पार्टी का इवेंट नहीं है, वो RSS का इवेंट नहीं है, ये भगवान श्री राम का इवेंट है। लगभग पाँच साल का, पाँच सौ साल का संघर्ष का एक एंड करने का इवेंट है और ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट के द्वारा नियमित किया गया आदेश पर निर्माण हुआ मंदिर का इवेंट है। और मैं अभी बताना चाहता हूं, हैदराबाद में भी हमारे महिला जो राम भक्त के महिला जो अयोध्या से आए हुए जो अक्षंतों को ले जाके घर घर बांट रहे तो उनके ऊपर भी हैदराबाद में केसेस लगाया। ये पहला केस है भारत में किधर मिला हुआ कांग्रेस पार्टी सरकार हमारे राम भक्तों के ऊपर एफआईआर निकाल के अरेस्ट करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। इसीलिए मैं बताना चाहता हूं, कांग्रेस पार्टी अभी नहीं पहले से ही एक अपीजमेंट पॉलिसी अपनाते हैं, एक सूडो सेकुलरिस्ट राता नाते अपनाते हैं और वोट बैंक पॉलिटिक्स की तरफ देखते हैं। कभी भी एंटी हिंदू स्टैंड लेते हैं, हिंदुओं को अपमान करना, हिंदुओं के पक्ष में कभी अन्याय हुआ बात नहीं करना। और सुप्रीम कोर्ट में भी अलग अलग कोर्टों में भी अयोध्या में राम किधर है, अयोध्या में राम जन्म नहीं लिया है, ऐसा एफिडेविट डाले हैं कांग्रेस पार्टी। इसलिए मैं ज्यादा कांग्रेस पार्टी से एक्सपेक्ट नहीं करता हूं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी बार बार एंटी हिंदू स्टैंड लेते हैं। मैं फिर बताना चाहता हूं, जो ट्वेंटी सेकंड को जो अयोध्या में इवेंट होने वाला है, ये bjp event नहीं है, वो, वो RSS का इवेंट नहीं है, ये देश के 140 करोड़ जनता का इवेंट है, ये पूरे हिंदुओं का इवेंट है। ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट पर आधार पर उसका जजमेंट को इंप्लीमेंटेशन करने वाले इवेंट है। कांग्रेस पार्टी इनसिक्योरिटी है आज भारत में। नरेंद्र मोदी जी जो भी काम करते हैं उसको खिलाफ करना, पार्लियामेंट को बाइकाट करो, इलेक्शन कमीशन को बाइकाट करो, जीएसटी मीटिंग को बाइकाट करो, और जो भी डेवलपमेंटल एक्टिविटी होते हैं उस सभी मीटिंग्स को बाइकाट करना, बाइकाट करना। आने वाले दिन में अभी 90% भारत के जनता कांग्रेस पार्टी को बाइकाट किया है। अभी भी कांग्रेस पार्टी की समझ में नहीं आया। आने वाले दिन में पूरा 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 कांग्रेस परिवार को, कांग्रेस पार्टी को भारत के जनता बाइकाट करने।